नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे SMP और LKK के बीच जो नेक्स्ट टीएनपीएल का मैच खेला जाने वाला है उसके बारे में। dream11 प्रेडिक्शन देखेंगे, dream11 का एनालिसिस करेंगे, किस प्लेयर को हमें किस कंडीशन में ट्राई करना है, आज का डिफरेंट कैप्टन कौन हो सकता है या एक बार फिर से साई सुदर्शन ही कैप्टन बनते हुए नजर आएंगे, किसे कैप्टन करना है, कौन से लो सिलेक्शन वाले प्लेयर्स जिनको आज सभी इग्नोर कर रहे हैं वो हमें विन कराने वाले हैं। सब कुछ आपको वीडियो में मिलेगा, साथ ही साथ पिच रिपोर्ट भी देखेंगे, प्लेयर्स के स्टैट्स देखेंगे और लास्ट तक अगर आप रुके रहते हैं तो लास्ट में दोस्तों मैं आपको कुछ ग्रैंड लीग की टीम्स बताऊंगा जो ऑलरेडी मैंने क्रिएट की हुई हैं। तो चलिए दोस्तों मैच के बारे में बात करते हैं। उसके पहले जो भी मेरा दोस्त पहली बार हमसे जुड़ रहा है तो यार फैमिली का मेंबर पहली बार बन रहा है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आए तो लास्ट तक रुकना, लास्ट में अगर पसंद आए तो आप लाइक कर सकते हो और अगर कोई शिकायत हो, कुछ समझ ना आया हो तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। चलिए सीधा मैच के बारे में बात करते हैं। उसके पहले थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं कि टेलीग्राम चैनल इंपॉर्टेंट है और टेलीग्राम चैनल क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। टेलीग्राम पे मिलती है आपको फाइनल टीम पूरे 11 प्लेयर्स के साथ। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे 11 प्लेयर्स, ये तो खैर पुराना स्क्रीनशॉट है लेकिन पूरे 11 प्लेयर्स के साथ आपको टीम मिलेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन भी मैं आपको सिलेक्ट करके दूंगा। अगर आपको सेम टीम के साथ जाना है तो आप सेम भी लगा सकते हैं। बाकी टॉस के बाद कोई भी अपडेट्स होती हैं वो भी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है। कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं खेल रहा है या किसी का बैटिंग ऑर्डर चेंज हुआ है, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाता है। साथ ही साथ भाई वुमेन मैचेस भी मैं कवर करता हूँ और वुमेन मैचेस की ग्रैंड लीग की टीम्स भी आपको टेलीग्राम पे मिलती हैं। तो I hope आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं किया है तो कर सकते हो। कैसे ज्वाइन करना है एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ। कॉमेंट सेक्शन में फर्स्ट कॉमेंट आपको दिखेगा CricBrain Telegram नाम से, उसमें एक आपको ब्लू कलर की लिंक दिखेगी, उस पर सीधा टैप करोगे तो आप टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाओगे। तो टेलीग्राम पे आ जाना, फाइनल टीम भी मिल जाएगी और जो भी कोई मैच से रिलेटेड अपडेट होगा आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। चलिए बाकी जो भी मेरा दोस्त पहली बार आए, I hope आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा और वीडियो पसंद आए तो ही सब्सक्राइब करना और लास्ट के मैचेस उठा के देख लेना यार। जो भी वीडियो में मैंने बताया नो डाउट वैसे दो तीन मैचेस कुछ ज़्यादा खास टीम नहीं रही है, लेकिन वीडियो में जो भी बताया है कमाल किया है भाई, कमाल का प्रेडिक्शन रहा है। वीडियो वाला जो पार्ट रहता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लगातार वुमेन मैचेस की भी आपको टीम मिल रही है और साथ ही साथ जो टीएनपीएल है वो भी हम कवर कर रहे हैं। तो चलिए सब्सक्राइब आपने कर लिया होगा, वीडियो पसंद आए तो लास्ट में आप लाइक कर सकते हैं। सीधा मैच पे आ जाते हैं और मैच के बारे में बात करते हैं। Indian cement cement company ground में ये मैच होगा, तिरुनेल तिरुनेलवेली में ये मैच खेला जाएगा। और अगर हम लास्ट ही मैचेस देखें, लास्ट ही मैचेस के स्कोर कार्ड से हमें समझ आता है कि इस पिच पे क्या हो रहा है, कितना क्या स्कोर बन रहा है। तो लास्ट ही मैचेस आप देख सकते हो 157 बने, 188 बने, 149 बने हैं और इस वेन्यू पे ज़्यादा मैचेस तो हुए नहीं है। लेकिन आप एक बात देख रहे हैं कि डिसेंट स्कोर देखने को मिल रहा है। बाकी जो तीन पिचेस थी, कोयम्बटूर की पिच, डिंडीगुल की पिच और सा, सालेम की पिच, तीनों की पिच पे उतना ज़्यादा स्कोर हमें नहीं देखने को मिला था। यहाँ पे थोड़ा सा डिसेंट स्कोर बन सकता है। लेकिन एक बात एक बार फिर से कॉमन है, क्या कॉमन है? विकेट्स गिर रहे हैं भाई। फर्स्ट इनिंग में भी विकेट्स गिर रहे हैं और सेकंड इनिंग में भी विकेट्स गिर रहे हैं। यही आपने दोस्तों टीएनपीएल में ऑब्जर्व किया होगा। आपको हर मैच में अगर 20 विकेट तो, टोटल तो 20 विकेट्स गिर सकते हैं, लेकिन हर मैच में लगभग आपको 12 से 15 विकेट्स गिरते हुए नजर आते हैं। और जब इतने विकेट्स गिर रहे हैं तो बॉलर्स इंपॉर्टेंट। और आज के मैच में मैं देख रहा हूँ काफ़ी सारे बॉलर्स को लोग इग्नोर कर रहे हैं ऑलराउंडर के चक्कर में और बैट्समैन के चक्कर में, तो थोड़ा आप बॉलर्स पे ज़्यादा फोकस करना, बाकी ऑलराउंडर में भी कुछ बढ़िया प्लेयर्स हैं उन पर भी आपको फोकस रखना है। पिच रिपोर्ट अगर हम देखें तो pitch is expected to be a neutral one and supporting spinners. Pitch neutral है, मतलब बैटिंग बॉलिंग दोनों को थोड़ा सा सपोर्ट मिलेगा, साथ ही साथ स्पिनर्स थोड़ा सा बेहतर करते हुए नजर आएंगे। यहाँ पे भी आप देख सकते हो अठारह विकेट पेसर्स ने निकाले और पंद्रह विकेट स्पिनर्स ने निकाले। स्पिनर्स टीम में कम होते हैं, इसके बावजूद पंद्रह विकेट्स निकाले लास्ट थ्री मैचेस में। सिर्फ लास्ट थ्री मैचेस की बात हो रही है तो लास्ट थ्री मैचेस अगर आप देखोगे तो टोटल करो कितने, थर्टी थ्री विकेट्स गिरे हैं लास्ट थ्री मैचेस में, जिसमें से पंद्रह विकेट स्पिनर्स ने निकाले, अठारह विकेट पेसर्स ने निकाले। बाकी दोस्तों हम पॉसिबल इलेवन के बारे में बात कर लेते हैं जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, और यहाँ से मैं आपको बताऊंगा किस प्लेयर को आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, किस प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है। बैटिंग ऑर्डर आई होप आपने स्क्रीनशॉट पहले भी लेके रखा होगा और ऑलरेडी काफ़ी सारे मैचेस हो चुके हैं, तो आपको बैटिंग ऑर्डर लगभग याद होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और सीधा हम प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले सुरेश रोकेश्वर के बारे में बात करें, चौबीस का एवरेज है, बढ़िया प्लेयर है और लास्ट मैच में अच्छा किया है। वैसे ज़्यादा मौका टूर्नामेंट में मिला नहीं है, लेकिन लास्ट मैच में मौका मिला, ओपनिंग का मौका मिला, थर्टी टू रन कर दिए। लेकिन आज के मैच में मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं है। स्मॉल लीग में अगर आप लेना चाह रहे हो, आपके पास प्लेयर नहीं है तो ले लो। मैं तो स्मॉल लीग में भाई बिल्कुल नहीं लूँगा, एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है क्योंकि इस सीज़न में ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं। वैसे पच्चीस मैचेस ठीक ठाक होते हैं, लेकिन इस सीज़न उतने मैचेस नहीं खेले हैं। लास्ट मैच में अच्छा जरूर कर दिया है। आज के मैच में मुझे लग रहा है थोड़ा जल्दी आउट हो जाएंगे, थोड़ा जल्दी आउट हो जाएंगे। ओपनर है, एक्सपीरियंस थोड़ा सा कमी है, तो फिर मैं ट्राई नहीं करूँगा। बाकी दोस्तों हरी निशांत के बारे में बात करें, पचास मैचेस, सत्ताईस का एवरेज, ठीक एवरेज है और नौ विकेट। तो बॉलिंग तो मिल नहीं रही है। और साथ ही साथ हम बात करें बैटिंग, बैटिंग भी कुछ खास नहीं चल रही है, कुछ खास नहीं चल रही है। शुरुआत के दो मैचेस में जरूर ठीक ठाक किया था, चौंसठ रन बनाए थे, चौबीस चौबीस रन बनाए थे, लेकिन लास्ट के तीन मैचेस पूरी तरीके से फेल हो गए। तो स्मॉल लीग में तो आप अपनी टीम में रख लो क्योंकि बैटिंग सेक्शन में ज़्यादा चॉइसेस नहीं है। बाकी ग्रैंड लीग की टीम्स में आप ड्रॉप कर सकते हो। स्मॉल लीग में बैटिंग सेक्शन, मेरा मतलब क्या है, मेरा मतलब उससे कि अगर आप दूसरे ऐप में खेलते हो, अगर आप कुबेरा में खेलते हो, जैसे मैं तो स्मॉल लीग कुबेरा में खेलता हूँ, तो, तो फिर आपको रखना ही पड़ेगा तीन बैट्समैन। फिर तीन बैट्समैन रखना पड़ रहा है तो आप ले लेना। dream11 में खेलते हो तो ड्रॉप कर देना, ऑलराउंडर और बॉलर ज़्यादा बेहतर चॉइस है आज के मैच में। कौशिक के बारे में बात करें, चौबीस का एवरेज, सैंतीस विकेट्स निकाले हैं। बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, लेकिन पिछले कुछ मैचेस में बॉलिंग नहीं मिली है और बैटिंग भी ठीक नहीं हो रही है, तो आज के मैच में मुझे थोड़ा सा रिस्क जरूर लग रहा है, लेकिन हो सकता है थोड़ा सा कमबैक करके दें। तो आज के मैच में फर्स्ट बैटिंग में मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ, बॉलिंग तो कर नहीं रहे हैं, फर्स्ट बैटिंग में थोड़ा सा ज़्यादा मौका रहेगा और प्रेशर थोड़ा सा कम रहेगा, तो फर्स्ट बैटिंग में मेरी टीम में रहेंगे। बाकी अगर फर्स्ट बैटिंग नहीं आ रही है SMP के तो फिर मैं कौशिक के साथ नहीं जा रहा हूँ, मैं दूसरे ऑलराउंडर्स या बॉलर्स को प्रेफरेंस दूंगा। स्वप्न सिंह की बात करें, पाँच मैचेस पच्चीस का एवरेज, यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें तो ज़्यादा कुछ इनके पास वो नहीं है, हम बात करें एक्सपीरियंस, ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, फिर भी लास्ट मैच में ठीक किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 25 रन लास्ट मैच में बनाया, उसके पहले भी आप स्टैट्स देख सकते हैं। तो एवरेज करके दे रहे हैं, एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, लेकिन अब सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, तो आप स्मॉल लीग में रख लेंगे तो बेहतर होगा। बाकी ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में ड्रॉप करके दूसरे प्लेयर्स के साथ जा सकते हो। वॉशिंगटन सुंदर की बात करें, तेईस मैचेस सत्ताईस विकेट और 43 का एवरेज, बेहतरीन बैट्समैन है और एवरेज भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है तो बैटिंग कई बार नहीं आती है। लास्ट मैच में अगर आपने देखा होगा 56 का 56 बनाए थे जिसमें हमने कैप्टन किया था। ये वाला मैच तो मैंने खेला नहीं है। लास्ट मैच अगर आप देखें 56 इन्होंने बनाए थे, काफ़ी बढ़िया बैटिंग की थी और साथ ही साथ बॉलिंग में भी कुछ विकेट्स ले जा सकते हैं। तो आज के मैच में अगर डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो आप सुंदर को कर सकते हो। सर सुंदर डिफरेंट के वाइस कैप्टन कैप्टन, हाँ सुदर्शन और शाहरुख खान के साथ मोस्टली लोग जाएंगे, तो सुंदर को अगर आपको करना है तो आप डिफरेंशियल के तौर पर कर सकते हैं या ग्रैंड लीग में आप कर सकते हैं। एस अभिषेक की बात करें, प्लेयर बहुत ही लाजवाब है, बहुत ही बेहतरीन, और यहाँ पे जो 21 रन बनाए थे मैंने इस मैच में अपनी टीम में लिया था, लेकिन यहाँ पे खेलने का मौका मिल नहीं रहा है, खेलने का मौका मिल नहीं रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि बैटिंग ऑर्डर ज़्यादा ही नीचे कर दिया है, बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है और अगर थोड़ा सा ऊपर आते तो बेहतरीन होते, मेरे डिफरेंट चॉइस हो सकते थे, लेकिन अब यार मौका ही नहीं मिल रहा है तो फिर ट्राई करने से ज़्यादा सेंस नहीं है, इसलिए टीम में नहीं है। लिंगेश के बारे में बात करें, तेरह मैचेस पाँच विकेट आठ का एवरेज, कुछ नहीं किया है तो कुछ नहीं किया है तो भाई ट्राई क्यों, हम क्यों करेंगे, एक्सपीरियंस भी नहीं है ना तो आपका बेहतर एवरेज है। चलिए मुरुगन अश्विन 46 मैचेस 49 विकेट्स, हर मैच में विकेट ले रहे हैं, विकेटलेस नहीं रह रहे हैं, और पिछले तीन मैचेस देख लो, दो विकेट तीन विकेट एक विकेट। आज के मैच में फिर से अगर डिफरेंट कैप्टन वाइस कैप्टन आपको करना है तो हो सकता है मुरुगन अश्विन आपको दो से तीन विकेट लेके दें और कैप्टन बनते हुए नजर आए, तो डिफरेंट करना है तो आप रख सकते हो। सरावनन के बारे में बात करें, सात मैचेस आठ विकेट और सैंतीस का एवरेज, सैंतीस का एवरेज, बैटिंग तो आएगी नहीं क्योंकि बैटिंग तो बहुत ज़्यादा नीचे है, लेकिन बॉलिंग देखोगे तो बॉलिंग अच्छी की है, बॉलिंग अच्छी की है। लास्ट मैच में तीन विकेट भी निकाल दिए, उसके पहले बाईस रन एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट, तो इनका फॉर्म भी बढ़िया चल रहा है। फर्स्ट बॉलिंग अगर SMP की आ रही तो फिर आप SMP से थोड़े ज़्यादा बॉलर्स ट्राई कर सकते हैं और सरावनन को भी अपनी टीम में रख सकते हैं। यहाँ पे बात करें गुरजानीत सिंह, तो यहाँ पे चौदह मैचेस में सोलह विकेट और हर मैच में कमाल कर रहे हैं, लगातार चार मैचेस में कमाल किया है। आज के मैच में मुझे उम्मीद है कि भाई फेल हो सकते हैं। आज मुझे लग रहा है कि थोड़ी सी डाउन परफॉर्मेंस जरूर आएगी, अगर विकेट मिला भी तो एक आध विकेट मिल सकता है, ज़्यादा विकेट आज के मैच में नहीं मिलेगा। फिर भी अगर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन रखना है तो आप रख सकते हो। मेरी टीम में तो भाई कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं होंगे, और ग्रैंड लीग में भी मैं कोशिश करूंगा मैं इनको एक आध ही टीम में करूँ, अगर कर रहा हूँ तो फिर, नहीं तो मैं नहीं करूँगा। फर्स्ट बॉल में कर सकता हूँ। बाकी आज के मैच में टीम में तो रखना है कैप्टन वाइस कैप्टन, दूसरे प्लेयर्स के बारे में सोच सकते हो। अजय कृष्णा की बात करें, नौ मैचेस तेरह विकेट, बढ़िया बॉलर। पहले मैच में आया चार विकेट निकाले, लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाल दिए। इसके बावजूद सिलेक्शन परसेंटेज तीस परसेंट के आसपास है, क्योंकि लोग ऑलराउंडर के साथ जाना है, बैट्समैन के साथ जाना है। मैं अजय कृष्णा के साथ जाऊंगा, अगर फर्स्ट बॉल आ रही है SMP की तो फिर से दो से तीन विकेट ले जा सकते हैं। चलिए आगे बात करें, बाकी किसी प्लेयर को क्या मौका मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, नहीं मिल रहा है तो बात करके टाइम आपका लेने से ज़्यादा मतलब नहीं है, सीधा आगे बढ़ते हैं और अब हम बात कर लेते हैं LKK की, जो कंपेरेटिवली थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग दिख रही है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों आप देख सकते हैं, सीधा स्क्रीनशॉट आप ले लेना अगर आपको बैटिंग ऑर्डर नहीं पता है। बाकी अब हम टीम्स के बारे में बात कर लेते हैं, मतलब प्लेयर्स के रिसेंट फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। चलिए यहाँ पे देख सकते हो सुजय, रिसेंट फॉर्म देख लो, चौदह मैचेस में 26 का एवरेज है। एक्सपीरियंस तो ज़्यादा नहीं था, लेकिन जितना भी किया है इस टूर्नामेंट में अच्छा किया है। तीन से चार मैचेस खिलाएं और यहाँ पे देख सकते हो लास्ट मैच में 44, 31 और उसके पहले भी आप देख सकते हो 72। तो बेहतरीन बैटिंग हो रही है और जब बेहतरीन बैटिंग हो रही है तो अगर आज के मैच में फेल भी होते हैं, चांसेस कम है क्योंकि बढ़िया बैट्समैन है, शॉट्स मैंने देखे, अच्छे प्लेयर हैं, अच्छा बैटिंग करते हैं, तो अगर फेल भी होते हैं तो सबकी टीम में, तो स्मॉल लीग में तो सारी टीम में आपको रखना है, स्मॉल लीग में तो आपको टीम में रखना है, बाकी ग्रैंड लीग में कुछ टीम्स में ड्रॉप कर देना। आज हो सकता है थोड़ा सा कम स्कोर करें, फेल तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन 20 से 30 के बीच स्कोर करेंगे, तो अगर आपको ड्रॉप करके एक एक्स्ट्रा बॉलर लेना है तो आप ले सकते हो ग्रैंड लीग में, ग्रैंड लीग में, ठीक है। चलिए सुरेश कुमार के बारे में बात करें, बेहतरीन प्लेयर, छत्तीस का एवरेज और लास्ट का मैच फेल हुआ है, उसके पहले चले हैं तो फेल और चल रहे हैं, कि, किसी मैच में फेल हो जाते हैं, किसी में चल जाते हैं, लेकिन एवरेज बहुत ही बेहतर है, बहुत बहुत ही बेहतर बैट्समैन है, तो डेफिनेटली हमारी टीम में रहेंगे। लोकेश्वर थोड़ा सा यंग प्लेयर है, एक ही मैच खेले हैं, इसलिए Suresh Kumar wicket keeping section से बेस्ट चॉइस रहने वाले हैं। साई सुदर्शन की बात करें, चौंसठ का एवरेज, बंदे का एवरेज बढ़ता ही जा रहा है और किसी भी मैच में फेल नहीं होते हैं यार, फेल बहुत ही कम होते हैं। सीजन में आप देख लो, ये 96 आईपीएल वाला मैच है, उसके बाद से छः मैचेस खेल चुके हैं, सिर्फ एक मैच में सात रन बनाए, सिर्फ एक मैच में सात बनाए, बाकी हर मैच में अगर आप देखोगे 50 के ऊपर रन बनाए, एक 41 लास्ट मैच में थोड़ा सा लो रहा था। बाकी साई सुदर्शन का फॉर्म बहुत ही बेहतरीन चल रहा है, फिर से कैप्टन की बेस्ट चॉइस होंगे और यार कैप्टन में इधर उधर मत भागो, साई सुदर्शन को करो, बैटिंग से फिर से कुछ ना कुछ कर देंगे, क्योंकि किसी बंदे का अगर 64 का एवरेज है 24 मैचेस के बाद, तो आप समझ सकते हैं किस लेवल की उसने बैटिंग की है टूर्नामेंट के अंदर। तो साई सुदर्शन कैप्टन की बेस्ट चॉइस है। फर्स्ट बॉल आए, सेकंड बॉल आए, आप साई सुदर्शन को रखो तो ज़्यादा बेहतर होगा। अरविंद के बारे में बात करें, ज़्यादा कुछ नहीं किया है, नहीं किया है तो ट्राई नहीं करेंगे। शाहरुख खान एक और बेहतरीन प्लेयर, 53 मैचेस, 29 का एवरेज है, साथ ही साथ बॉलिंग भी कर रहे हैं। इस, इस सीजन में तो हर मैच में बॉलिंग कर रहे हैं, हर मैच में बॉलिंग कर रहे हैं और विकेट भी लेके जा रहे हैं, विकेट भी लेके जा रहे हैं। ये देख लो भाई, विकेट हर मैच में मिला है, बैटिंग मिली हो चाहे ना मिली हो, लेकिन बॉलिंग कर लेते हैं, टीम के कैप्टन है और विकेट हर मैच में निकाल रहे हैं। तो एक बार फिर से वाइस कैप्टन की बेहतर चॉइस है। और अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन को रिवर्स करना चाहते हो तो फर्स्ट बॉल अगर आती है LKK की, तो इसका मतलब शाहरुख खान फर्स्ट बॉलिंग में थोड़ी ज़्यादा बेहतर बॉलिंग करेंगे, तो वहाँ पे हो सकता है तीन से चार विकेट भी ले जाएं और सेकंड इनिंग में हो सकता है थोड़ी बैटिंग आ जाए, तो फिर आप शाहरुख को कैप्टन और सुदर्शन को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। बाकी सुदर्शन को कैप्टन करो, ज़्यादा बेहतर है। लास्ट मैच में सुदर्शन के अकॉर्डिंग थोड़ी सी डाउन परफॉर्मेंस आई उनके खुद के अकॉर्डिंग, क्योंकि 41 रन बनाए, बाकी वो 50 के ऊपर बनाते हैं हर मैच में। मुखिलेश की बात करें, 27 मैचेस 14 का एवरेज, बैटिंग ऑर्डर नीचे, बैटिंग ऑर्डर नीचे है तो ट्राई नहीं करेंगे, ग्रैंड लीग वाले प्लेयर हैं, ग्रैंड लीग में रख लेना।
अतीफुर रहमान के बारे में बात करें, सात मैचेस तीन विकेट तेरह का एवरेज, लास्ट मैच में ठीक कर दिया है, बाकी ज़्यादा उम्मीद नहीं है क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है। दोस्तों आपको बैट्समैन कौन से ट्राई करने चाहिए? बैट्समैन आपको वो ट्राई करना चाहिए जिसका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे हो, क्योंकि आपका अगर बेस्ट बैट्समैन बचा हुआ है लेकिन वो सिर्फ बचा ही रह गया भाई, बैटिंग ही नहीं है, तो फिर वो कोई सेंस नहीं है, फिर पॉइंट ही नहीं दिलाएगा। यही बात एम एस धोनी पे भी लागू होती थी। एम एस धोनी वर्ल्ड के नंबर वन बैट्समैन थे एक टाइम पे, लेकिन फिर भी हम उनकी टीम में नहीं रखते थे, उनको टीम में नहीं रखते थे। सीएसके का मैच होता है, धोनी को टीम में नहीं रखते। क्यों नहीं रखते हैं? बैटिंग नहीं आती है। बैट्समैन एक नंबर है लेकिन बैटिंग ही नहीं आती। तो आपको उन प्लेयर को रखना है जिनको थोड़ा सा मौका मिले बैटिंग करने का, थोड़ा सा मौका मिले। अतीफुर रहमान आप देख सकते हैं, बॉलिंग तो मिल नहीं रही है, बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे, इसलिए हम ट्राई नहीं कर रहे हैं। मोहम्मद की बात करें, चौवन मैचेस अड़तालीस विकेट, हर मैच में विकेट निकाल ही रहे हैं, एक भी मैच विकेटलेस नहीं रहा है। आज के मैच में उम्मीद कर रहा हूँ थोड़ा सा और बेहतर कर सकते हैं, हो सकता है दो के आसपास विकेट निकाले, एक मैच हर मैच में मिल रहा है एक विकेट, आज के मैच में हो सकता है दो से तीन विकेट भी ले जाएं। सिद्धार्थ की बात करें, कुछ टाइम पहले कोई भी ट्राई नहीं कर रहा था, जब से मैंने वही लो सिलेक्शन में डाला उस मैच में एक विकेट निकाला, फिर तीन विकेट, चार विकेट और निकालते ही जा रहे हैं। सैंतीस मैचेस में पैंतीस विकेट, फर्स्ट बॉल आती है तो डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे, और अगर कैप्टन वाइस कैप्टन डिफरेंट आपको करना है तो आप रख सकते हो। इस वाले मैच के पहले किसी ने नहीं लिया था, हमने लिया था, क्लीन स्वीप किया था, क्योंकि उसके पहले तीन मैचेस में कोई विकेट नहीं। लास्ट के दो मैचेस काफ़ी बढ़िया रहे, आप अपनी टीम में रखें, ग्रैंड लीग की एक आध टीम में वाइस कैप्टन कर लेना। सुब्रमण्यम की बात करें, छः मैचेस पाँच विकेट, डिफरेंट करना है तो कर लो, बाकी एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है तो हम नहीं रखेंगे। गौतम कैनन लास्ट मैच में इंपैक्ट में दिए हुए थे, सब्सटीट्यूट में दिए थे, बॉलिंग करने आ गए और सेकंड इनिंग में दो से तीन विकेट ले गए, तीन विकेट ले गए। फॉर्म बहुत ही बेहतरीन चल रहा है, तो आज के मैच में भी फर्स्ट बॉल आती है तो आप रख सकते हैं, फर्स्ट बॉलिंग नहीं आ रही तो फिर आप सामने वाली टीम के बॉलर्स को रख लें। चलिए ये दोस्तों हमने प्लेयर्स के बारे में बात कर ली, अब हम सीधा देख लेते हैं क्या, अब हम सीधा देख लेते हैं ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कॉमन जीएल कैप्टन क्या होता है और डिफरेंट जीएल कैप्टन क्या होता है। कॉमन जीएल कैप्टन में मैं उन चॉइसेस को रखता हूँ जिनको मोस्टली लोग ट्राई कर रहे हैं, जिनका कैप्टनसी परसेंटेज ज़्यादा है और साथ ही साथ जिनके चांसेस भी ज़्यादा है बैटिंग बॉलिंग दोनों से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं साई सुदर्शन ऑलमोस्ट साठ से सत्तर परसेंट लोगों के कैप्टन, शाहरुख खान दस से बीस परसेंट लोगों के कैप्टन, वॉशिंगटन सुंदर भी दस के आसपास कैप्टन। तो अगर नॉर्मल मैच होता है जैसे कि पहले वाले मैचेस हो रहे हैं तो इनमें से कोई कैप्टन बनते हुए नजर आएगा। बाकी अगर मैच में थोड़ा बहुत भी कुछ डिफरेंट होता है तो फिर हमने डिफरेंट जीएल कैप्टन सिलेक्ट करके रखे जिनमें से आपको कुछ को ट्राई कर लेना अपनी टीम्स के अंदर। पहले गौतम कैनन, गौतम कैनन के बारे में बात करें, लास्ट मैचेस अच्छे जा रहे हैं, फर्स्ट बॉल आती है तो ज़्यादा प्रेफरेंस में दूंगा। फर्स्ट बॉल अगर गुरजपप्रीत गुरजपनीत की आ रही है तो फिर इनको मैं प्रेफरेंस दूंगा। इन दोनों में से जिसकी फर्स्ट बॉल आ रही है उसको आप कुछ टीम्स में कैप्टन कर लेना। बाकी मुरुगन अश्विन बेहतर चॉइस है, मुरुगन अश्विन को भी आप कुछ टीम्स के अंदर रख सकते हैं। चलिए कैप्टन के बारे में बात कर ली, अब लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाले प्लेयर्स देख लेते हैं, किस प्लेयर का सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है और वो कमाल का प्लेयर है। पहला दोस्तों अजय कृष्णा, लास्ट के दो मैचेस में चार विकेट और दो विकेट निकाल के आना, इसके बावजूद कोई नहीं ले रहा है। क्यों नहीं ले रहा है? क्योंकि ऑलराउंडर सेक्शन में जो प्लेयर्स दिए हुए हैं लोग उनके साथ थोड़ा सा ज़्यादा जा रहे हैं, इसलिए अजय कृष्णा को इग्नोर कर रहे हैं। अजय कृष्णा आज अच्छा कर सकते हैं। जगदीशन कौशिक ठीक ठाक एवरेज था, पच्चीस से सत्ताईस के बीच एवरेज था।
लेकिन पिछले दो तीन मैचेस बहुत ज़्यादा ख़राब हुए हैं, बॉलिंग भी नहीं कर रहे हैं, हो सकता है आज के मैच में थोड़ा बेहतर कर जाएं। सरावनन को भी कोई ट्राई नहीं कर रहा है। आज के मैच में बहुत सारी चॉइसेस बॉलिंग सेक्शन में, और मैं थोड़ा बॉलर्स के साथ ही आज के मैच में जाऊंगा और बॉलर्स भाई काफ़ी सारे मैचेस विन कराएं। आज के मैच में फिर उम्मीद करता हूं कि बॉलर्स हमें विन कराने वाले हैं। तो तीनों में से कोई दो भी आप अपनी टीम में रख सकते हो, कोई एक भी रख सकते हो, तीनों के चांसेस हैं कुछ ना कुछ तो करके देंगे। तीनों में से एटलीस्ट दो तो कुछ कमाल करेंगे, तो दो किन्हीं दो को आप रख लेना, उनमें से एक तो चले जाएगा। चलिए ये प्लेयर्स के बारे में बात कर ली। अब हम दोस्तों बात करें टीम्स के बारे में बात करते हैं। ग्रैंड लीग की मैंने कुछ टीम बनाई है, साथ ही साथ स्मॉल लीग की टीम बनाई है। उसके पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी अगर वीडियो पसंद आ रहा हो, हेल्पफुल लग रहा हो तो आप वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं टीम। दोस्तों dream11 की टीम देखेंगे, साथ ही साथ ग्रैंड लीग की टीम भी देखेंगे, और जब मैं टीम आपको बताऊंगा तो थोड़ा और बेहतर तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा किस प्लेयर के साथ मैं जा रहा हूँ, किस कंडीशन के अकॉर्डिंग। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करना। लेकिन उसके पहले एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल पर नहीं आए तो आप टेलीग्राम चैनल पर आ सकते हैं। क्या होगा कि भाई फाइनल टीम आपको मिल जाएगी। ये देख लो लास्ट मैच में भी किस तरीके की टीम आपको दी है। पूरे 11 प्लेयर्स के साथ मैं आपको टीम प्रोवाइड करता हूँ। लास्ट मैच ये वाला मैच उतना अच्छा नहीं रहा है क्योंकि अट्टा पट्टू ने धोखा दे दिया है। और भाई कुछ मैचेस ऐसे होते हैं जो ग्रैंड लीग में हम जो सोचते हैं उससे एकदम ही डिफरेंट हो जाता है। अब आप बताइए यार, अट्टा पट्टू को सारी टीम्स में ट्राई करना क्या गलत था? उनके पास बॉलिंग और बैटिंग दोनों से मौका था। साथ ही साथ क्या आप सूजी बैट्स को ड्रॉप कर सकते हो, सारी टीम से नहीं कर सकते। तो भाई इनको मैंने मोस्टली टीम्स में ट्राई किया था, इसके चक्कर में ग्रैंड लीग में रैंक्स ज़्यादा खास नहीं आई है, ठीक आई है लेकिन उतनी बेहतर नहीं आई क्योंकि ये मेरी टीम में थी। बाकी स्मॉल लीग में भी ज़्यादा खास विनिंग नहीं की है। तो आज के मैच में पूरी कोशिश होगी। वुमेन मैच में भी हम काफ़ी हर मैच का वीडियो मैं बना रहा हूँ, जो भी सीरीज चल रही हैं, और साथ ही साथ आपको टीम्स भी मैं देता हूँ। तो ग्रैंड लीग की टीम, स्मॉल लीग की टीम दोनों आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी। भाई छोटा सा चैनल है लेकिन विनिंग्स बढ़िया, अगर लगातार दस मैचेस खेल लोगे ना तो आप समझ जाओगे कि यार काफ़ी बढ़िया विनिंग्स होती है। और साथ ही साथ आपको अपडेट्स भी मिलते हैं, नॉलेज भी मिलता है और अपनी टीम भी आप क्रिएट कर ही सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, फ्री में ज्वाइन करना है, कोई भी पैसा देना नहीं है, एकदम फ्री में आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी फाइनल टीम और जो भी कोई अपडेट होगा वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो चलिए अब हम टीम के बारे में बात कर लेते हैं। उसके पहले काफ़ी सारे मेरे दोस्त यार पूछते रहते हैं मुझसे कि सर किस ऐप में खेलना चाहिए, आप तो विन कर जाते हैं, कई बार हम हार जाते हैं, हमारे क्लैशेस हो जाते हैं, सर्वर इशू हो जाता है, विड्रॉल प्रॉब्लम। तो यार इन सब प्रॉब्लम का सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है जो मैं अप्लाई करता हूँ, जिस पे जिस ऐप पे मैं खेलता हूँ मैं आपको वही बता रहा हूँ। कोई कोई प्रमोशन नहीं है यार, मैं तो जिस ऐप में खेल रहा हूँ मैं आपको सिर्फ वो शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको खेलना है, आपको किसी दूसरे ऐप में प्रॉब्लम हो रही है तो आप यहाँ पे खेल सकते हैं। कुबेरा ऐप की मैं बात कर रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया यहाँ पे लीग्स चलती हैं। ग्रैंड लीग तो मैं नहीं खेलता हूँ, ऑब्वियस सी बात है भाई, ग्रैंड लीग नहीं खेलता हूँ, ग्रैंड लीग में उतनी बड़ी लीग्स नहीं होती हैं। ग्रैंड लीग में dream11 में खेलता हूँ, लेकिन स्मॉल लीग में कुबेरा में खेलता हूँ। क्यों खेलता हूँ? तीन बॉलर्स तीन बैट्समैन लेने कंपलसरी है, पहला रीज़न तो जहाँ पे लोग फंसते हैं वहाँ पे हम विन कर जाते हैं। दूसरा रीज़न, क्लासिक कॉन्टेस्ट भी खेल सकते हो, क्लासिक कॉन्टेस्ट मतलब वही जो आप टीम बनाते हैं। तीसरा रीज़न, डुओ भी मैं खेलता हूँ, डुओ भी यहाँ पे ऑप्शन है जिसमें एक ही प्लेयर आपको सारा पैसा विन करा देता है। चौथा चौथा जो बेनिफिट है, विड्रॉल की कभी प्रॉब्लम नहीं आती। पांचवा बेनिफिट, कॉन्टेस्ट फिल होते हैं। छठवां बेनिफिट, आपको सर्वर इशू कभी नहीं आता। टॉस के बाद काफ़ी सारे आपसे सर्वर इशू आता है। इतने सारी बेनिफिट अगर एक ही ऐप के अंदर मिल रहे हैं तो भाई मैं किसी दूसरे ऐप में क्यों खेलूँ। मैं कुबेरा में खेलता हूँ, अगर आपको भी खेलना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, लिंक से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। लिंक से आप ही को बेनिफिट है भाई, सौ रुपीज़ साइन अप बोनस मिलेगा जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए कुबेरा का मैंने आपको बता दिया। अगर आपको किसी दूसरे ऐप में प्रॉब्लम हो रही है या वहाँ पर आप लगातार हार रहे हैं तो नई नई जगह ट्राई करो भाई। ट्राई करना बंद नहीं करना चाहिए हमें। अगर एक ही ऐप में हम हमें कंपटीशन ज़्यादा मिल रहा है या एक ही ओपोनेंट हमें बार बार मिल जा रहा है, जो एक कॉन्टेस्ट जीतता है तो वो सारे जीत जाता है, इससे अच्छा आप दूसरे ऐप में थोड़ा सा खेलने का ट्राई करें। मैं कुबेरा में खेलता हूँ इसलिए आपको मैंने बता दिया। चलिए अब हम सीधा टीम्स के बारे में बात करते हैं। स्मॉल लीग की टीम मैं आपको बता देता हूँ। स्मॉल लीग में मेरी टीम में सुरेश कुमार है, बाकी कुछ लोग लोकेश्वर के साथ भी चले जाएंगे, अभी तो कोई नहीं जा रहा है। बाकी फिलहाल मेरी टीम में सुरेश कुमार है और सुरेश कुमार ही रहेंगे, बेहतर बैट्समैन है। बैटिंग सेक्शन से बात करें, साई सुदर्शन मेरी टीम में है। और क्या चॉइस बन रही है, और यहाँ पे एक और चॉइस है दोस्तों निशांत के साथ। अब तो कम लोग जा रहे हैं, मैं तो पहले भी नहीं जाना चाह रहा था, लेकिन शुरुआत के एक दो मैचेस में मैं चला गया था। आज के मैच में मैं नहीं जा रहा हूँ, फिर से चांसेस है कि थोड़ा जल्दी आउट हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों अब हम बात करें एस सी अभिषेक एक डिफरेंट चॉइस है। सुजय के साथ मोस्टली लोग जा रहे हैं। आज के मैच में ग्रैंड लीग में मैं नहीं जाऊँगा, स्मॉल लीग में मैं सुजय के साथ चला जाऊँगा, एक एक्स्ट्रा बॉलर या ऑलराउंडर को ड्रॉप करके। तो चलिए मैंने फिलहाल ले लिया सुजय को अपनी टीम में ले लिया। बाकी हम दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, सुंदर हमारी टीम में है और एस खान यार ऑलराउंडर में दे दिए। तो आज के मैच में फिर आपको बैटिंग सेक्शन से निशांत को लेना ही पड़ेगा या किसी ना किसी ऐसे बैट्समैन को लेना पड़ेगा जो जिसका स्टैट्स उतने बेहतर नहीं है। यहीं पे हम विन करते हैं, यहीं पे हम विन करते हैं और मैं आपको उसका नाम भी बताऊंगा। अभिषेक हमारी टीम में रहेंगे अगर थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर ऊपर शो होता है तो। चलिए ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, सुंदर हमारी टीम में, एस खान हमारी टीम में और गौतम हमारी टीम में। और क्या चॉइस बन रही है, और जे कौशिक टीम में है, अगर आपको डिफरेंट करना है तो आप जे कौशिक को ले सकते हो और थोड़ा सा सेफ जाना है, बैटिंग बॉलिंग का ऑप्शन दे, देखना है तो एस सिंह के साथ जा सकते हो। एस सिंह को मैं फर्स्ट बॉलिंग में लूंगा, स्वप्निल सिंह की मैं बात कर रहा हूँ, फर्स्ट बॉलिंग में लूंगा क्योंकि बॉलिंग से फिर विकेट्स ले जा सकते हैं। फर्स्ट बैटिंग में मैं थोड़ा सा कम प्रेफरेंस दूंगा, मैं फिर दूसरे ऑलराउंडर को ट्राई कर सकता हूँ। तो फिलहाल दोनों ही टीम में नहीं है, गौतम हमारी टीम में रहेंगे। बाकी बॉलिंग सेक्शन से थोड़ी ज़्यादा चॉइसेस मुझे नज़र आ रही हैं। बॉलिंग सेक्शन से सिद्धार्थ के साथ हम जा रहे हैं, अश्विन के साथ जा रहे हैं, मोहम्मद के साथ, जी सिंह और कृष्णा, पांचों को मैंने अपनी टीम में जगह दी है। और टॉस के अकॉर्डिंग थोड़ा सा मैं चेंज कर सकता हूँ। अगर फर्स्ट बॉलिंग SMP की नहीं आ रही तो फिर मैं SMP का एक बॉलर ड्रॉप करके LKK का एक एक्स्ट्रा बॉलर ले लूँगा या फिर ऑलराउंडर के साथ में चला जाऊँगा। बाकी क्या और चॉइस है, एक और चॉइस यहाँ पे है, आप देख सकते हैं सरावनन बढ़िया प्लेयर है और सीज़न अच्छा जा रहा है, बढ़िया किया उन्होंने लास्ट के दो मैचेस में तीन तीन विकेट लिए। लेकिन फिलहाल मैं अपनी टीम में ट्राई नहीं कर पा रहा हूँ। अगर फर्स्ट बॉल आती है तो मैं कुछ मैनेज करके इनको भी अपनी टीम में रखना चाहूँगा, बाकी फ़िलहाल तो टीम में नहीं है। तो इस तरीके की कुछ टीम हो रही है। कैप्टन मेरी टीम के सुदर्शन होंगे और वाइस कैप्टन मेरी टीम के शाहरुख खान होंगे। ऑब्वियसली बात है मोस्टली होंगे यही होंगे और आप देख भी सकते हैं। डिफरेंट किसी को करना है तो सुंदर को कर सकते हो। सुंदर के अलावा आप जी सिंह के साथ भी कुछ लोग चले जाएंगे आज के मैच में ग्रैंड लीग के अंदर, और अश्विन, ये तीन से चार चॉइसेस हैं जिनको आप ग्रैंड लीग में कर सकते हैं। बाकी मैंने आपको कुछ ही टाइम पहले बताया था ग्रैंड लीग में किन्हें करना है। चलिए अब हम दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम्स देख लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर LKK फर्स्ट बॉलिंग कर रही है तो हम क्या करना है। LKK अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है, सॉरी SMP अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है तो हमें क्या करना है। SMP अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है तो फिर मैंने सुदर्शन के साथ सुंदर को वाइस कैप्टन किया, हो सकता है बॉलिंग से तीन से चार विकेट ले जाएं। बाकी स्वप्निल सिंह भी मेरी टीम है और दो यहाँ से ये बॉलर्स भी मैंने अपनी टीम में लेके रखे हैं, तो ये टीम उस कंडीशन में काम करेगी। बाकी नेक्स्ट टीम अगर हम देखें, SMP फिर से first ball, SMP first ball, तो SMP के चार से पाँच बॉलर मैंने अपनी टीम में ले लिए और जी सिंह को वाइस जी सिंह को वाइस कैप्टन कर दिया। एक बार फिर से हो सकता है वही परफॉर्मेंस रिपीट करें, दो से तीन विकेट ले जाएं। तो ये ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन होगा। इसी तरीके से आपको जितनी भी टीम्स को आपको बनाना है उतनी टीम्स आप बना सकते हैं। बाकी अगर LKK फर्स्ट बॉलिंग कर रही है तो हमें क्या करना है, LKK अगर फर्स्ट बॉलिंग कर रही है तो फिर शाहरुख खान हो सकता है थोड़े ज़्यादा विकेट्स लेते हुए नजर आए, दो से तीन विकेट ले जाएँ और सेकंड इनिंग में बैटिंग आए तो थोड़ा सा ठीक कर जाएँ, इसलिए फिर मैंने इन्हें कैप्टन कर दिया, वाइस कैप्टन सुदर्शन को किया। बाकी आप देख सकते हो थोड़े से ज़्यादा बॉलर्स मैंने LKK से अपनी टीम में रख लिए हैं। नेक्स्ट टीम अगर हम देखें, शाहरुख खान के साथ सुंदर को वाइस कैप्टन किया है, हो सकता है शाहरुख खान विकेट्स भी ले जाएं और सुंदर वहां से फर्स्ट बैटिंग में कुछ रन कर जाएं, तो सुंदर भी वाइस कैप्टन के ठीक चॉइस होंगे। ग्रैंड लीग में कुछ टीम्स में आप रख सकते हो। बाकी ज़्यादा बॉलर्स फिर मैंने ले लिए LKK की टीम से। तो ये दोस्तों कॉम्बिनेशन आपने देख लिए। बाकी कुछ भी अगर आपको समझ नहीं आया तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। I hope आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लिया होगा। कैसे ज्वाइन करना है स्टार्टिंग में भी बताया था, कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पर पिंड कमेंट मिलेगा CricBrain Telegram नाम से, उस पर टैप करो तो सीधा आप टेलीग्राम पे पहुंच जाओगे। बाकी कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। कोई भी शिकायत तो कमेंट में लिख दो, मैं नेक्स्ट वीडियो से उसको सुधारने की कोशिश करूंगा, उसको और बेहतर करने की कोशिश करूंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you. कोई अगर गलती हो गई तो माफ़ कर देना। Thank you so much.